मानी सी गजेंदर सिंग सेखावज जी उत्तर प्रदीश सरकार में मेरे बरिष्ट सेहोगी उपमुख्य मंत्री सी केशोपरसाद मोरे जी जल सकती मंत्री डॉक्टर महेंदर सिंग जी बिधियों न्याय मंत्री सी ब्रजेश पाठक जी प्रदेश सरकार महिमंत्री से रमापती सास्त्री जे मुकट विहारी बर्मा जे बलदेव ओलक जे से पल्टूम राम जे मान्य सांसा से ब्रजभोषन सरन्ण सिंग जे कुँआर कीर्थी वर्दन सिंग जे मान्य सांसा दच्छेवर लाल गौड जे सभी मान्य विधायक गान भारती जन्ता पार्टी के सभी पदादी कारेर भारी संख्या में आधनिय प्रधान मंत्री जे का मार्ग दर्शन प्राप्त करने के लिए उपस्ति भाईयो बहनों आधि सक्ति मा पार्टेश्वरी किस पावन भोमिपर दुनिया के अंदर सांती मैत्री और करणा का संदेश देने वाले भगवान बुद्ध के इस पावन धरापर पूर प्रधान मंत्री सर्दे अटल विहारी बाच्वेई जी की करम भोमे और सर्देश नाना जी देश मुकिस करम भोमे पर दुनिया के लोग प्रियनेता देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी का मैं आप सभी जनता जनारदन की और से प्रधेश वासियों की और से इर्देश स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ भायो बेनो पूर्वी उत्तर प्रधेश आजादी के बाद से लगातार उपिक सिथा उपिक सा का कारण यहां की गरीबी यहां का पिछड़ापन और इस छेत्र में लोगों के मन में रास्तियता का भावत था लेकिन विकास के प्रति जो जज़वा होना चाहिए था उस जज़वे को पंख नहीं मिल पा रहे थे हम सब आभारी हैं आधनिये प्रधान मंत्री जी के कि उन्होंने इस पूर्वी उत्तर प्रधेश में आजादी के बाद के उन सभी सपनों को साकार करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी आज उसका साकार रूप देखते भी मिलना है मेडिकल कॉलेजेज के एक लंबी स्रिंखला हेल्थ इंफ्रस्ट्रक्चर में इस सेत्र में हुई अभूत्पूर बडोत्तरी के साथ ही अभी ज्यादा दिन नहीं हुए मात्र चार दिन पहले आधनिये प्रधान मंत्री जी ने गोरकपुर में 31 वर्स पहले बंद हो चुके खादकार खाने का उदगाटन किया है पहले की चुलना में चार गुना बड़ी च्छमता के इस खादकार खाने का उदगाटन करने के साथ ही अखिल भारतिय आईरविज्ञान संस्थान देवी पार्टन कमिस्नरी के लोगों को कभी दिल्ली जाने का उसर अगर प्राप्त हुआ होगा तो देश का सबसे बड़े हाउस्पिटल के रूप में एम्स की चर्चा कभी उन्होंने सुनी होगी लेकिन आज एम्स गोरकपुर में आ गया है बिमारी तो यहाँ पर दिमागी बुखार रहा हो चाए वहाँ मलेरिया हो काला जा रहे डेंगू है चिकन गुनिया है इयाम बिमारी थी इसका उपचार नहीं होता था बलकि अग्याद बिमारी मान करके लोगों को उसके हाल पे छोड़ दिया जाता था लेकिन प्रधान मंत्री जी ने गोरगपुर में वारल लिसर सेंटर हर प्रकार की इस प्रकार की बिमारियों की जाज का केंदर बना दिया है और उसका भी लोकारपन किया है 10,000 करोड उपे की पर्योचना का लोकारपन 7 तारीकों किया है इससे पहले नौ मेडिकल कॉलेजेज का उद्गाटन सिदार्थ नगर से किया था एक इंटरनेशनल लियरपोर्ड कुसी नगर के माध्यम से पूर्वी उत्तरब्रदेश और उत्तरब्रदेश को दिया और आज हम आभारी हैं आधनिये प्रधान मंत्री जी के सर्यू नहर रास्तिय प्रयोजना के लोकारपन कारिकरम के ले सर्दे उटल जी किस कर्म भूमि पर मापाटेश्वरी किस भूमि पर आधनिये प्रधान मंत्री जी का आगमन हुआ है भाईो बैनो ये रास्तिय प्रयोजना 1972 में इस योजना को सैमती मिली थी और 1972 में मेरा जनम भी हुआ यानि मेरा 1972 में जनम हुआ हम लोगों ने पढ़ाई लिखाई करके आगे बढ़ रहे हैं आधनिये प्रधान मंत्री जी की अनकमपा से जनता जनार्दन की सेवा भी कर रहे है लेकिन सर्यू नहर पर योजना कभी पूरी नहीं हो पाई लेकिन इन सपनों को भी पंख लगाया तब जब 2015 में प्रधान मंत्री किर्शी सिचाई की योजना बनी लेकिन भायो बेनों पहले दो वर्सों में ततकाली इन प्रधेस सरकार ने रूची नहीं ली उससे पहले की सरकार जाए वह कॉंग्रेस की रही हो बहुजन समाज पार्टी की रही हो या समाजवादी पार्टी की रही हो उनके अंदर तो रूची थी ही नहीं लेकिन जब प्रधान मंत्री किर्शी सिचाई की योजना आ गई तब भी लोगों नहीं रूची नहीं ली और पैणाम क्या था 1978 से प्रारंब हुई योजना 2017 तक आते आते लगभग 40 साल बीद गए और 40 वर्स में भी प्रयोजना आधी भी पूरी नहीं हो पाई थी लेकिन जब प्रधान मंत्री जी ने स्वयम इन योजनाओं का रुव्यू करना प्रारंब कर दिया समिक्सा प्रारंब कर दी देश के अंदर 100 ऐसी प्रयोजनाओं को लिया और उत्तर प्रदेश से कहा गया कि किसानों की आंदनी को 2022 तक दुगना करना है दुगना करने के लिए उस स्वयक है कि सिचाई की इन प्रयोजनाओं को समय बद्ध ढंग से आगे वढ़ाना है भाईो बेनो आज आदनी प्रधान मंत्री जी के अनकमपा से उत्तर प्रदेश की जिन 18 प्रयोजनाओं को इसके लिए चेयन किया गया था उनमेंसे 17 प्रयोजनाओं पूरी हो गई है और 17 प्रयोजनाओं को पूरा होने के साथ उत्तर प्रदेश में 22 लाख हैक्टियर भूमिकों सिचाई की सुविधा प्राप्त हो रही है ये तब संभा हो पाया जब प्रधान मंत्री मोदी जी ने प्रदान मंत्री किर्शी सिचाई की योजना लागू करके पैसे की कमी कहीं नहीं आड़े आने दी और किसानों की आमदनी को दुगना करने के सलक्से को लेकर क्या आगे बढ़े आज उसका पेड़ाम हम सब के सामने है एक प्रियोजना उत्तर प्रदेश की मात्र है जिस पर युद दस्तर पर कारे चला है वा है मध्यकंगा प्रियोजना तीन जन्पदों को जोड़ती है लेकिन भाईयो बेनो देश की सबसे बड़ी प्रियोजनाओं में से एक इस सर्यू नहर प्रियोजना बैराईच गोंडा बल्लामपूर स्रावस्ती सिदार्थ नगर बस्ती संत कभीर नगर महाराज गंज गोरकपुर इन जन्पदों को जिन छेत्रों में लोगों ने सपना नहीं देखा था मुझे याद है मैं जब डेड़ महीने पहले बल्लामपूर जिले में आया था तो बल्लामपूर का एक किसान मेरे पास आया था किसान के चेहरे की खुसी बताती थी कि कुछ नया मिला है मैंने उनसे पूछा मैंने का क्या है कुछ नया मिला है क्या उन्होंने का साथ नहर पूरी हो गई है तो मैंने का इससे क्या लाब है उन्होंने का साथ हमारे खेतों को पानी मिलेगा हम सबजी की खेती कर पाएंगे कुछ नया कर पाएंगे और पैसा कमाएंगे यहां से पलायन नहीं होगा यहां का किसान अपने खेतों से सोना उगलने का कारे करेगा तब मैंने अन्रोत किया था देनिय प्रधान मंत्री जी से कि आपने 2015 में देश के किसानों के लिए जो सपना देखा था उसका एक जीवन तुदारन सर्यू नहर पर्योजना बन रही है और यह सर्दे उटल जी के उस सपने को नदी जोड़ो अभियान का भी सपना साकार करती है घागरा नदी को सर्यू नदी से, सर्यू नदी को रापती नदी से, रापती नदी को और बाणगंगा नदी से और बान गंगा को रोहिन नदी के साथ जोड़ करके उत्तरब्रदेश के नौ जन्पदों की लगभग पंद्रों लाक हेक्टियर भूमी को सिचाई की बेहतर सुधा प्लब्द कराने का एक बेहतरीन माध्यम मिल गया है आजने प्रधान मंत्री जी मैं इसके लिए उत्तरब्रदेश की जन्ता की ओर से आपका आभार व्यक्त करता हों स्वागत करता हों अविनंदन करता हों क्या जाब स्वयम राष्ट को समर्पित करने के लिए इस महत्वपूर्ण परियोजना को समर्पित करने के लिए यहां प प्रियोजिना को एक समय बद्ध ढंग से जो कारे 40 वर्सों में नहीं हो पाया और इस कारे को आपके मार्ग दर्सन में बिगत साड़ी चार वर्स के अंदर पूरा करते हुए अपने अन्य दाता किसानों के सम्मान की रक्सा करने और उनकी आमदनी को आपकी भावना के नुप दुगना करने के सकार करम को आगे बढ़ाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार पूरी प्रतिवधिता के साथ कारे कर रही है यह पूरा छेतर नैपाल से जुटावा छेतर है हमने जो पहला बेराज बनाया है जहां पर घागरा और सर्यू नदी मिलती है मातर साथ किलो मेटर की दूरी पर नैपाल की सीमा प्रारंब होती है कितना उस नहर पर्योजना आने के बाद कितना रमडी को छेतर बना है मुझे देख कर गए लग रहा था कितनी प्राक्रतिक संदरिय से भरपूर छेतर बनने जा रहा है इस छेतर में परेटन के नेक संभावनाई बढ़ेंग सिचाई की पर्योजनाओं का लाब उन्हें यहां पर प्राप्त होगा और आज आप स्वयम भी मापाटे स्वरी के इस पावन धाम की इस जनपद में पधारे हैं मैं सोसर पर आपका एक बार फिर से इस पूरे छेतर में उत्तरप्रदेश के नागरिकों की और से फिरते से स स्वागत और अविनंदन करते हुए आज के सौसर पर पूरे नौ जनपदों को उन तीस लाग से दिक किसानों को जिने इसका लाब मिलने वाला है हिर्दे से बधाई देता हूँ कि आज सिचाई की योजना का लाब जैसे बल्लामपुर के किसान के चेरे की चमक बता रही थी यह चमक इन सेतर के नौ जनपदों के प्रते किसान के खेत में इसी प्रकार से आदे देखने को मिलेगा मैं एक बार फिर से आपका हिर्दे से आभार बेक्ट करते हूँ स्वागत और अभलिंदन करता हूँ धन्यबाद जैहिन जैजै स्री राम